हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Azithral XL 100 mg liquid के बारे में। आज हम बात करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए, इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए, यह किस प्रकार से काम करता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, तो बने रहें हमारे इस चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को Subscrib जरूर कर दें ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार की और वीडियो लेकर आते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। तो इसे एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी ने बनाती है, जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। और अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन-कौन से कंटेंट मिले हुए हैं। तो इसमें मुख्य रूप से azithromycin 100 mg मिला हुआ है। और अब बात करते हैं इसके एम आर पी के बारे में। तो इसका एम आर पी बानवे रुपया अस्सी पैसा है, जो किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। और यह तीस एम एल के क्वांटिटी में आता है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में कि बच्चों के किन किन बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है। तो इस दवा का मुख्य इस्तेमाल पेप्टिक अल्सर और बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में दिया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल कई अलग-अलग प्रकार के संक्रमणों में किया जाता है, जैसे कान का संक्रमण, आँखों का संक्रमण, नाक का संक्रमण, गले का संक्रमण, फेफड़ों का संक्रमण, त्वचा का संक्रमण, मूत्र मार्ग का संक्रमण, हड्डियों और जोड़ों का संक्रमण, रक्त और हृदय का संक्रमण, टाइफाइड बुखार, नमोनिया एवं घाव को भरने एवं संक्रमण को अधिक फैलने से रोकता है। और अब बात करते हैं कि इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए। तो इस दवा को खाना खाने के साथ या खाली पेट भी लिया जा सकता है। हालांकि बेहतर यह होगा कि इसे खाना खाने के साथ ही दिया जाए। इस दवा का इस्तेमाल प्रत्येक दिन नियमित रूप से समान अंतराल पर लेनी चाहिए। यह दवा आमतौर पर आपके बच्चे को कुछ ही दिनों के अंदर बेहतर महसूस कराती है। हालांकि बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा का कोई खुराक न छोड़ें और इलाज का पूरा कोर्स ख़त्म करें। अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज एवं अवधि तक लेना ज़रूरी होता है। इस दवा का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें, क्योंकि आपके डॉक्टर बच्चे की स्थिति एवं बॉडी वेट के हिसाब से दवा का सही खुराक निर्धारित करते हैं। और अब बात करते हैं कि इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए। तो अगर आपके बच्चे को कभी किडनी या लीवर से कोई समस्या हुई हो या स्वास्थ्य से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या हुई हो तो आप अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं और उन सभी दवाओं के बारे में भी बताएं जो आप पहले से अपने बच्चे को दे रहे हैं। और अब बात करते हैं कि यह शरीर में किस प्रकार से काम करता है। तो Azithral XL 100 mg liquid एक एंटीबायोटिक है। यह महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक अनिवार्य प्रोटीन के संश्लेषण में हस्तक्षेप करके काम करता है। ऐसा करने से यह इन्फेक्शन के कारण फैलने वाले बैक्टीरिया को आगे बढ़ने से रोकता है और इन्फेक्शन को फैलने से रोकता है। और अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर इस दवा को सही तरीके एवं सही खुराक में लिया जाए तो इस दवा के साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखे जाते हैं, जैसे दस्त होना, मिचली आना, पेट दर्द इत्यादि इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को Subscrib करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।